श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, हमारे धर्मशास्त्रों में महाव के महीने की बड़ी ही विशेष महिमा बताई है। धर्मशास्त्रों में कहा गया है कि जो भी प्राणी महाव के महीने में किसी भी पवित्र नदी में जाकर के यदि स्नान करता है तो उसके द्वारा किए गए उस स्नान मात्र से ही वह प्राणी सनातन मोक्ष को प्राप्त कर लेता है। गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने अपने परम पवित्र महान ग्रंथ श्री रामचरित्र मानस में माघ महीने का महात्म्य और प्रयागराज की महिमा बड़े ही सुंदर शब्दों में वर्णित की है। गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज कहते हैं कि माघ मकर गत जब रवि होई, तीरथ पतही आव सब कोई। जब महाव के महीने में मकर राशि में सूर्य आते हैं, उस समय सभी देवता, सिद्ध, ऋषि, मुनि और महात्मा, ये सब प्रयागराज नाम के तीर्थ में आकर के माता गंगा में स्नान करके और पुण्य लाभ अर्जित करते हैं। जो प्राणी माघ के महीने में गंगा जी में स्नान करता है, वह साक्षात भगवान विष्णु का सारूप्य प्राप्त करके और उनमें ही, यानी भगवान विष्णु में ही लीन हो जाता है। फिर उस प्राणी का इस संसार सागर में जन्म नहीं होता। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल लाइक सब और सब्सक्राइब नहीं किया हो तो तुरंत ही बेल आइकन दबाएँ, चैनल की सदस्यता लें, ताकि आपको ऐसे और दूसरे ज्ञानवर्धक वीडियो प्राप्त हो सकें। से भी एक महान तीर्थ बद्रीनाथ धाम के नाम से भी विख्यात है। यदि महाव के महीने में कोई प्राणी बद्रीनाथ धाम की यात्रा करता है, वहाँ स्नान करता है तो उसे भी मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। माता नर्मदा की महिमा सारे पुराणों में गाई गई है। जो प्राणी महाव के महीने में नर्मदा स्नान करता है, उसकी सारी मनोकामनाएँ पूर्ण हो जाती है। कहा गया है कि नर्मदा सिद्ध क्षेत्र है। यहाँ आकर के जो भी हम पूजन, तपस्या, स्नान, ध्यान इत्यादि करते हैं, उसके करने से हमें सिद्धि प्राप्त होती है। यानी हम जो कुछ चाहते हैं, वे सब हमारे मनोरथ पूर्ण होते हैं और माता गंगा को मुक्ति क्षेत्र कहा है। सर्वप्रथम नर्मदा क्षेत्र में आकर के संत और महात्मा लोग सिद्धि प्राप्त करते हैं। इसके पश्चात माता गंगा की गोद में जाकर के वो मुक्ति प्राप्त कर लेते हैं। माता नर्मदा में जो स्नान करता है, जो ध्यान करता है, जो उनके तट पर दान और पुण्य करता है, उसके प्रभाव से उनकी सारी मनोकामनाएँ पूर्ण होती है और अंत समय में वे भगवान शिव जी के लोक को प्राप्त कर लेते हैं। इसी प्रकार से एक महान परम पवित्र पुण्य क्षेत्र माता सरस्वती के रूप में भारतवर्ष में स्थित है। तो जो प्राणी माता सरस्वती में जाकर के स्नान करते हैं, ध्यान करते हैं, भगवान का भजन और पूजन करते हैं, वे प्राणी समस्त भोगों को प्राप्त कर अंत में ब्रह्मलोक को प्राप्त कर लेते हैं। तो बंधुओं, सदैव हमें गंगा, नर्मदा, सरस्वती और जो भी पवित्र नदियाँ हैं, उन सब में प्रत्येक पर्व पर जाकर के स्नान, ध्यान, पूजन, हवन, तपश्चर्या और जो भी शुभ कार्य है, जो भी परोपकार के कार्य है, वह सदैव हमें वहाँ पर करना चाहिए। ऐसा करने से निश्चय ही ईश्वर की कृपा हमें प्राप्त होगी और भगवान एक दिन हमें अपने अंक में समाहित कर लेंगे। बंधुओं, आपको हमारा यह भाग कैसा लगा नीचे कमेंट्स बॉक्स में अवश्य लिखें। जय माता की, जय परशुराम जी की।